हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सागर और आज की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं उत्तर प्रदेश के सम्पूर्ण जीएस को भी सिर्फ और सिर्फ केवल एक वीडियो में। देखिए, यहाँ पर उत्तर प्रदेश जीएस के जितने भी क्वेश्चन की चर्चा की गई, ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश के प्रतियोगी परीक्षाओं में बार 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 पूछे जाते हैं। बाकी अगर आपको कंपटीशन एग्जाम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, मैं आपके हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन दूंगा। और अगर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही कंपटीशन एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो को लेके आता रहता हूँ। ठीक है, अभी देखिए फिलहाल अभी लॉकडाउन चल रहा है, जैसे ही लॉकडाउन हटेगा यूपी लेखपाल की बम्पर भर्ती आने वाली है। तो जो लोग यूपी लेखपाल की तैयारी करना चाहते हैं वो हमसे जरूर जुड़ जाए, क्योंकि मैं यूपी लेखपाल की संपूर्ण तैयारी करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो चलते हैं, देर न करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं यूपी के संपूर्ण जीएस के बारे में। ठीक है, अगर बात होती है यूपी की, तो यूपी में अगर हम जोन की बात करें तो जोन की संख्या कितनी है? तीन। यूपी में तीन जोन है। अगर हम मंडल की बात करें तो यूपी में मंडल की संख्या कितनी है? अट्ठारह। अच्छा, ये मंडल क्या होता है? तो डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट को जोड़ के मंडल बनाया जाता है। ठीक है, तो यूपी में मंडल कितने? अट्ठारह। और ये जो अठारहवां मंडल था ये कौन था? ये अलीगढ़ था। यानी अट्ठारहवें नंबर पे जो मंडल बना वो अलीगढ़ था। और कब बना? तो सन 2008 में बना। ठीक है, चलते हैं आगे चलते हैं। अगर हम यूपी में डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यूपी में डिस्ट्रिक्ट की संख्या, जिला की संख्या कितनी है? पचहत्तर। अगर हम तहसील की बात करें तो तहसील की संख्या कितनी है? तीन सौ पचास। अगर हम ब्लॉक की बात करें तो ब्लॉक की संख्या कितनी है? आठ सौ इक्कीस। यानी पचहत्तर जिला, तीन सौ पचास तहसील और आठ सौ इक्कीस ब्लॉक यूपी में है। ठीक है, अब आगे देख लेते हैं। हम लोग जानते हैं कि यूपी का भिन्न भिन्न समयों में भिन्न भिन्न नाम रहा है। यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पुटअप करता है। क्वेश्चन ऐसे पूछता है कि सन 1902 में यूपी का क्या नाम था या सन 1921 में यूपी का क्या नाम था। ठीक है, तो हम इसको देखेंगे कि भिन्न भिन्न समयों में यूपी का क्या नाम रहता है। ठीक, तो अगर हम बात करें 1902 की, तो 1902 में यूपी का जो नाम है वो क्या था? आगरा तथा अवध का संयुक्त प्रांत। ये नाम रहता है यूपी का 1902 में। ठीक है, लेकिन बाद में 1921 में उसका नाम बदल के फिर क्या होता है? ब्रिटिश संयुक्त प्रांत। ये कब होता है? 1921 में होता है। ठीक है, फिर आगे क्या होता है? उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ सैंतीस में उसका नाम फिर बदलता है और क्या हो जाता है? संयुक्त प्रांत हो जाता है। ठीक है, मतलब यहाँ से ब्रिटिश कट जाता है। और फिर 24 जनवरी 1950 को ये सब नाम बदल के क्या हो जाता है? यूपी का नाम हो जाता है यूपी, it means उत्तर प्रदेश। ठीक है, ये नाम कब होता है? तो ये नाम होता है 24 जनवरी 1950 को। ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर आगे क्या होता है कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्यों का पुनर्गठन होता है। यानी एक बार जब देश आज़ाद हुआ था तब तो राज्यों का गठन हुआ था कि ये ये राज्य, वो राज्य, ये वो राज्य, लेकिन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को फिर क्या होता है कि राज्यों का फिर से गठन होता है कि इनका नाम ये, उनका नाम वो, उनका नाम वो, मतलब अलग अलग कर दिया जाता है, ठीक है। अब अगर हम यूपी की राजधानी की बात करें तो सबसे पहले यूपी की राजधानी रहती है आगरा, यानी सबसे पहले यूपी की राजधानी आगरा थी। लेकिन जब आगरा राजधानी हटी तो राजधानी पहुंच गई इलाहाबाद। कुछ दिन राजधानी इलाहाबाद भी थी, लेकिन जब इलाहाबाद से हटी तो राजधानी क्या हो गई, लखनऊ हो गई, ठीक है। और लखनऊ राजधानी अभी तक है। अब यहाँ से ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि आगरा के बाद बनने वाली यूपी की राजधानी तो इलाहाबाद, इलाहाबाद के बाद बनने वाली राजधानी लखनऊ, लखनऊ से पहले की राजधानी मतलब लखनऊ से पहले यूपी की राजधानी क्या थी तो इलाहाबाद, इलाहाबाद के पहले यूपी की राजधानी क्या थी तो वो थी आगरा, ठीक है। तो क्वेश्चन जो पुटअप करता है वो ऐसे पुटअप करता है, ठीक। चलते आगे देख लेते हैं। अब अगर हम बात करें यूपी के भाषा की, तो यूपी राज्य है और राज्य की जो भाषा है वो क्या है, वो देवनागरी लिपि है, इसी को हिंदी भी बोलते हैं। और ये कब लागू किया गया, ये उन्नीस सौ सैंतालीस को ही लागू किया गया था कि यूपी की जो राजभाषा है वो क्या है, उन हिंदी है, इट मीन्स देवनागरिक लिपि है, ठीक। लेकिन जो ऑफिस है, जो यूपी में जितने भी ऑफिस हैं, उन ऑफिसों में जो काम हो रहे थे वो कुछ हिंदी और कुछ इंग्लिश में हो रहे थे, ठीक है। तो बाद में फिर क्या हुआ कि 26 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को सभी कार्यालयों में राजकीय भाषा हिंदी अनिवार्य कर दी गई कि कोई भी चीज़ इंग्लिश में नहीं लिखा जाएगा, लिखा जाएगा तो सिर्फ और सिर्फ हिंदी में ही लिखा जाएगा, ठीक है। ये कब लागू की गई, तो 26 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को ये चीज़ लागू की गई, ठीक। चलते आगे देख लेते हैं। आगे क्या है कि जो राजकीय खेल है, राजकीय मतलब जो यूपी का खेल है, वो राजकीय खेल क्या है, वो खेल है फील्ड हॉकी, ठीक है। और अगर राजकीय पुष्प की बात करें तो राजकीय पुष्प है पलास। देखिए यहाँ पे सा रहेगा लेकिन मैं लिखा नहीं, ठीक है। तो राजकीय जो पुष्प है वो क्या है, पलास। पलास एक ऐसा पुष्प है जिसमें कोई भी महक नहीं होती है, ठीक है। चलते आगे देखते हैं। अगर हम राजकीय पशु की बात करें, यूपी के पशु की बात करें, तो यूपी की जो राजकीय पशु है वो क्या है, बारह सिंघा है, ठीक है। अगर राजकीय पक्षी की बात करें तो राजकीय पक्षी क्या है, सारस है। ये राष्ट्र का नहीं है, ये यूपी का है, ठीक है। अब चलते हैं आगे देख लेते हैं। देखिए आगे, आगे का जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये है क्या, तो ये बात आती है दिल्ली एनसीआर की। दिल्ली एनसीआर माने कि यूपी के कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो दिल्ली में शामिल कर लिए गए हैं।
समझ रहे हैं ना आप? यानी कि यूपी के कुछ डिस्ट्रिक्ट दिल्ली में शामिल कर लिए गए और उन्हीं को एनसीआर बोलते हैं। अब वो कौन कौन से यूपी के डिस्ट्रिक्ट है जो दिल्ली एनसीआर में शामिल किए गए? तो वो शामिल किए गए जिलों की संख्या जो है यूपी की आठ ज़िले हैं जो दिल्ली एनसीआर में शामिल किए गए। मतलब ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि दिल्ली एनसीआर में यूपी कितने ज़िले हैं? तो आठ ज़िले हैं, ठीक है। आठ ज़िलों में ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि निम्न में से दिल्ली एनसीआर में शामिल ज़िले हैं, तो चार विकल्प दिया रहेगा, उनमें से कोई एक ऑप्शन रहेगा, ठीक है, तो उस पर आप टिक लगा दीजिएगा। तो ये आठ डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं? जो पहला डिस्ट्रिक्ट है वो गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, बागपत, बुलंदशहर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, हापुड़, शामली, ये आठ डिस्ट्रिक्ट है। अब देखिए इसमें क्या कमाल की बात है कि जो पहली दो डिस्ट्रिक्ट है ये गागा से है, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद। लेकिन जो बाद की जो डिस्ट्रिक्ट है वो बाबा से है, बागपत और बुलंदशहर, बागपत बुलंदशहर, बागपत बुलंदशहर। लेकिन जो आगे की दो डिस्ट्रिक्ट है वो क्या है, मामा से है, मेरठ और मुजफ्फरनगर, मेरठ मुजफ्फरनगर, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, बागपत, बुलंदशहर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, ठीक है। तो ये छः तो याद हो जाएंगे। बाकी ये दो की बात आती है तो पहला है हापुड़ शामली। हापुड़ शामली अगर ऐसा आप बोलेंगे ना तो हापुड़ शामली, जैसे हापुड़ बोलेंगे तो शामली आप बोल ले जाएंगे, ठीक है। तो ये आठ डिस्ट्रिक्ट रहे जो दिल्ली एनसीआर में शामिल है, ठीक। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप करता है। अब स्टार्टिंग के जो दो ज़िले हैं, यानी कौन, गौतम बुद्ध नगर और गाज़ियाबाद, ये दिल्ली से बिल्कुल सटे हुए हैं। गौतम बुद्ध नगर और गाज़ियाबाद दिल्ली से सटे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन पुटअप करता है कि दिल्ली से सटे यूपी के राज्य, तो दोनों में से कोई एक दिया रहेगा, उस पर आप टिक लगाओगे, ठीक है। गाज़ियाबाद और, और क्या, और गौतम बुद्ध नगर, ठीक है। चलते हैं आगे देखते हैं। देखिए आगे क्या है, ये हो गया गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद दिल्ली से सटे हैं, ठीक। अब अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में द्विसदनात्मक व्यवस्था है। अब द्विसदनात्मक व्यवस्था का मतलब होता है कि विधानसभा और विधान परिषद, ये विधानसभा एक सदन है, विधान परिषद दूसरा सदन है। तो दो सदन होने के नाते बोलते हैं कि यूपी में द्विसदनात्मक व्यवस्था है। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है, जैसे दिल्ली हो गया, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं, ठीक। तो लेकिन यूपी की अगर हम बात करें तो यूपी में द्विसदनात्मक व्यवस्था है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछेगा कि निम्न में से, या पूछेगा यूपी में द्विसदनात्मक व्यवस्था है, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछता है तो आप कहोगे है, ठीक है। अगर हम विधानसभा की बात करें तो विधानसभा में जो सीटों की संख्या है वर्तमान में वो कितनी है, 403 प्लस एक, <clears throat> यानी जो 403 है वो तो है ही है, और जो एक होते हैं ना एक, वो राज्यपाल क्या करता है, मनोनीत करता है, मतलब अपने इच्छा के अनुसार चुन लेता है। तो अगर पूछे एग्जाम में कि विधान वर्तमान में विधानसभा में सीटों की संख्या, तो अगर ऑप्शन में 403 रहेगा तो आप 403 पे टिक लगाओगे, ठीक है, 404 पे टिक नहीं लगाओगे, ठीक है। और 403 प्लस एक करके आएगा तो आप उस पर टिक लगाओगे।
अब अगर हम बात करें, हाँ अगर हम बात करें विधानसभा की, तो हम लोग जानते हैं कि विधानसभा में वर्तमान में सीटें कितनी है, 403 प्लस एक है। लेकिन ये सीटें यूपी के भिन्न भिन्न जिलों से तो होंगे, जिसमें अगर हम सबसे अधिक सीटों की बात करें तो सबसे अधिक सीटें इलाहाबाद की हैं। विधानसभा में सबसे अधिक सीटें कहाँ हैं? इलाहाबाद की हैं। कितनी सीटें हैं? 12 सीटें हैं। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम विधान परिषद की बात करें तो विधान परिषद में सीटों की संख्या है निन्यानवे। ठीक है, देख लेते हैं नीचे, देखिए वर्तमान में विधान परिषद में सीटों की संख्या कितनी है? निन्यानवे है। ठीक है, हम्म, अब आगे देख लेते हैं। अगर हम बात करें यूपी की, तो यूपी में जो इसमें प्रेजेंट में जो गवर्नमेंट है वो किसकी है? भाजपा की है। और भाजपा की ये सत्रहवीं विधानसभा है, मतलब सत्रहवीं बार विधानसभा भाजपा बना चुकी है। देखिए यूपी में भाजपा की सत्रहवीं विधानसभा इस समय कार्यरत है और उस विधानसभा में जो 403 प्लस एक हैं, 403 प्लस एक इन लोगों में सबसे अधिक महिला हैं, जिसमें महिला क्या है? सर्वाधिक है। ठीक है, अब अगर हम बात करें यूपी में राष्ट्रपति शासन की, तो हम लोग जानते हैं कि जब आपातकाल आता है तो राष्ट्रपति शासन राज्यों में लागू होता है, तो यूपी भी एक राज्य है। और यूपी में अगर हम राष्ट्रपति शासन की बात करें तो राष्ट्रपति शासन कुल बारह बार लागू हुआ। यूपी में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लागू हुआ? बारह बार लागू हुआ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। हम लोगों ने ऊपर मंडल की बात करी कि यूपी में आठ सॉरी अट्ठारह मंडल है, जिसमें अट्ठारह मंडल अलीगढ़ था। अब अगर हम मंडलों में सबसे बड़े मंडल की बात करें तो सबसे बड़ा मंडल है कानपुर, उससे छोटा है लखनऊ, उससे छोटा है मेरठ। ये तीनों सबसे बड़े मंडल हैं, इसमें कानपुर बड़ा है बहुत, लखनऊ थोड़ा छोटा है, मेरठ थोड़ा और छोटा है। और प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट में सॉरी प्रत्येक मंडल में छः जिले हैं। सब समझिए आप, इन तीनों मंडलों में हर मंडल में छः छः जिले हैं। अब क्वेश्चन उठ रहा है कि अगर हर मंडल में छः छः जिले हैं तो कानपुर क्यों बड़ा है? तो हो सकता है कि जो छः मंडल हैं, सॉरी जो कानपुर एक मंडल है, इस मंडल में जो छः जिले हैं, हो सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट बड़े बड़े हों, तो डिस्ट्रिक्ट बड़ा बड़ा है इसलिए कानपुर जो मंडल है वो क्या है, सबसे बड़ा मंडल है। ठीक, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो वीडियो को बार फिर से ज़रूर देखें, क्योंकि यूपी के जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं होते हैं उसमें जो यूपी जीएस जो क्वेश्चन पुटअप करता है वो यहीं से पुटअप करता है। ठीक है, तो मैं आपसे एक बार फिर से आग्रह करता हूँ कि वीडियो एक बार अच्छे से देखिए और इसका नोट्स भी बना लीजिए। ठीक है, बाकी अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद। और आप लोग अपना प्यार हमारे ऊपर बनाए रखिए। धन्यवाद।